इन चारों केसेस में Convex Lens द्वारा बनी इमेजेस की प्रॉपर्टीज को हम समझ चुके हैं। क्या होगा अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर हो? इसकी इमेज कहाँ बनेगी? इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट से सभी रेज को एक दूसरे से पैरेलल माना जाता है। यहाँ दो केसेस हो सकते हैं। पहला, लाइंस प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल हैं और दूसरा, लाइंस एक दूसरे से पैरेलल हैं, लेकिन प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल नहीं है। दोनों केसेस में लेंस से रिफ्रैक्ट होने के बाद पैरेलल रेज एक सिंगल पॉइंट पर कन्वर्ज होते हैं, लेकिन यहाँ एक छोटा सा फर्क है। अगर रेज प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल हैं तो कन्वर्जेंस का पॉइंट फोकल पॉइंट F1 पर दिखाई देता है, लेकिन अगर ये प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल ना हो तो कन्वर्जेंस का पॉइंट इस लाइन के साथ प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर या नीचे हो सकता है। जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होता है तो इमेज स्पेस में एक सिंगल पॉइंट पर बनती है। इस पॉइंट को फोकस कहा जाता है। क्योंकि इमेज एक सिंगल पॉइंट पर बनती है, इसे पॉइंट साइज इमेज कहते हैं। और क्योंकि ये पॉइंट साइज्ड है, ये बहुत ही छोटी होती है। ये इमेज रियल और इन्वर्टेड भी होती है। ठीक है, टेबल में सिर्फ एक केस बाकी है। क्या होगा अगर ऑब्जेक्ट F1 और O के बीच में रखा हो तो? हम चाहते हैं कि पहले उस केस के लिए आप रे डायग्राम बनाने की कोशिश करें। चलिए हमारे ऑब्जेक्ट को F1 और O के बीच में कहीं भी रखते हैं। ये इंसिडेंट रे जो प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल है F2 पे रिफ्रैक्ट करेगी और ये रे जो optical centre के आर पार जा रही है वो कुछ ऐसे दिखेगी। क्या आपने कुछ ऑब्जर्व किया? ये रिफ्रैक्टेड रेज डाइवर्ज हो रही हैं या कन्वर्ज हो रही हैं? खैर, ये डाइवर्ज हो रही हैं। इसका मतलब ये है कि ये एक दूसरे से दूर जा रही हैं। तो क्या इसका मतलब है कि इस केस में कोई भी इमेज नहीं बनती है? असल में एक इमेज बनती है। अगर आप दोनों रेज को पीछे की ओर बढ़ाते हैं तो ये एक पॉइंट पर मिलती है और ये एरो के टॉप पॉइंट के इमेज की लोकेशन है। अगर हम इस पॉइंट को प्रिंसिपल एक्सिस से जोड़ते हैं तो हमें पूरी इमेज मिलती है। अब क्या आप हमें इसकी प्रॉपर्टीज बता सकते हैं? पहले हम देख सकते हैं कि ये लेंस के सेम साइड पर बनी है। आप ये क्लियरली देख सकते हैं कि ये एक एनलार्ज्ड इमेज है और ये इमेज वर्चुअल और इरेक्ट भी है। इसके साथ ही एक Convex Lens से बनी इमेजेस की प्रॉपर्टीज के सभी केसेस को हम समझ चुके हैं। प्लीज इन्हें दोबारा देखें। चलिए अब एक नई स्क्रीन पर डिस्कस किए गए हर केस के लिए रे डायग्राम्स बनाकर देखते हैं। ये सभी रे डायग्राम्स Convex Lens से बनी इमेजेस की प्रॉपर्टीज को रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए सभी प्रॉपर्टीज को जल्दी से दोहराते हैं। जब ऑब्जेक्ट F1 और O के बीच में होता है तो उसकी इमेज एनलार्ज्ड होती है, लेकिन नेचर में वर्चुअल होती है। जब ऑब्जेक्ट F पर होता है तो इमेज ज्यादा एनलार्ज्ड होती है। हम अज्यूम करते हैं कि रिफ्रैक्टेड रेज इन्फिनिटी पर मिलते हैं क्योंकि ये पैरेलल हैं। अब आगे क्या? जब ऑब्जेक्ट 2F1 और F1 के बीच में होता है तो इमेज रियल होती है और उसका साइज कम हो जाता है। हालाँकि ऑब्जेक्ट की साइज की तुलना में फिर भी बड़ी होती है और इमेज 2F2 के पार बनती है। जब ऑब्जेक्ट 2F1 पर होता है तो इमेज 2F2 पर बनती है और उसका साइज ऑब्जेक्ट के साइज के समान होता है।
अगर ऑब्जेक्ट 2f1 के पार हो तो इमेज का साइज और घट जाता है और जब ऑब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा दूर हो तो इमेज लगभग पॉइंट साइज हो जाती है। अगले वीडियो में हम कॉन्केव लेंस से बनी इमेजेस की प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे।